5 जून से लेके 11 जून 2023 तक चलने वाले सप्ताह का राशिफल लेके मैं आपके सामने उपस्थित हूं। नमस्ते, मेरा नाम है योगेश शर्मा और स्वागत है आपका happy life with Yogesh Sharma में। और इस राशिफल में आगे बढ़ने से पहले एक विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल बटन दबाना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम मेष यानी Aries राशि से। भाई इस सप्ताह में आपके घर में एक ना एक धार्मिक आयोजन होने वाला है और इसके लिए आप प्रिपेयर रहिएगा। मोर ओवर इस सप्ताह में जो धन को लेके चीजें हैं ना वो काफी मूव होने वाली हैं, यानी जहां पे आपने आपकी लेनदारी थी, धन रुका हुआ था, उसके रियलाइज होने के साधन बनने शुरू हो जाएंगे। और जो लोग अभी रोजगार से अपने करियर से जूझ रहे थे ना मेष राशि वाले, उनके लिए भी इस सप्ताह में गुड न्यूज आने के योग हैं। दिक्कत एक ही चीज की है कि यहां पे आपकी हेल्थ को, स्पेशली डाइजेशन सिस्टम को लेके कुछ ना कुछ गड़बड़ हो सकती है। भाई किसी भी मंदिर में इस सप्ताह के सोमवार आप एक पीस गुड़ का शिवलिंग पे चढ़ा के आइए। बस इतना सा उपाय इस सप्ताह में सारी अच्छी ऊर्जाओं को आपके साथ जोड़ने जा रहा है। अब अगर इसके बाद हम बात करें वृष यानी Taurus वालों की, भाई इस सप्ताह में जीवन साथी से कोई अनबन हो सकती है। इस सप्ताह में इवन बच्चों से भी वैर विरोध हो सकता है, यानी ओवरऑल घर में किसी ना किसी वजह से आपके लिए थोड़ा सा टेंशन का माहौल रह सकता है। लेकिन वर्क प्लेस पे यह सप्ताह आपके लिए बड़ा बहुत बढ़िया रहने वाला है। आपको लोगों का भी साथ मिलेगा और वर्क प्लेस में अपने पेंडिंग काम निपटाने में भी सहायता मिलेगी। घर पे भी माहौल ठीक रहे इसके लिए आपने एक उपाय करना है, पीला फूलों का हार मंडे वाले दिन शिवलिंग पर अर्पण करके आइए और फिर देखिएगा किस तरह से सारा सप्ताह आपके लिए एक रिमार्केबल वर्थ रिमेम्बरिंग सप्ताह जो है बनके आता है। अब अगर मिथुन यानी Gemini वालों की बात करें, भाई आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा केयर करने की ऐसा चीज है कि कर्जा मत लीजिएगा इस सप्ताह में, खर्चे बढ़ेंगे और आपको कर्जा लेने की जरूरत पड़ जाएगी और अगर आपने ले लिया तो उसको चुकाने का जो है ना आपका वो चीजें डिले होती चली जाएंगी, साधन घट कम होते जाएंगे। तो आपने क्या करना है इस सप्ताह में, सबसे पहले तो अपने खर्चों पे कंट्रोल रखिए और दूसरा अगर पैसे उधार लेने की जरूरत पड़ी तो उसको आने वाले समय तक पेंडिंग डाल दीजिए, आपके साधन खुद ब खुद ही उस समय में बन जाएंगे। हेल्थ ओवरऑल आपकी नॉर्मल रहेगी और संबंध भी आपके जो हैं वो एक एवरेज स्तर पर ही रहेंगे। एक छोटा सा उपाय जो खर्चों को कंट्रोल करने में आपकी सहायता करेगा, पूरा सप्ताह एक आयरन का, लोहे का जो नाइफ होता है ना, चाकू, उसको अपने पिलो के नीचे रख के सोइए और सुबह वापस उसको किचन में रख दीजिए। सरल उपाय पर आपके लिए एक बड़ा ही जबरदस्त उपाय। अब Cancer यानी कर्क राशि वालों की बात करें तो भाई आप लोगों के लिए थोड़ा सा गुस्से पे कंट्रोल रखना जो है इस सप्ताह में एक जरूरी चीज बन जाएगी। और मोर ओवर इस सप्ताह में ज्यों ज्यों सप्ताह आगे बढ़ेगा आपके अंदर ऊर्जा बढ़ती चली जाएगी और उसकी वजह से आपके बिगड़ते हुए काम भी आप खुद ही बना लोगे। दोस्तों का, समाज का साथ भी मिलना शुरू होगा और स्टूडेंट्स जो हैं उनके लिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत अच्छा परफॉर्म कर जाने का यह सप्ताह रह सकता है।
और उपाय के तौर पे मंडे वाले दिन किसी भी जरूरतमंद बच्चे को स्टेशनरी दीजिए, और अगर ये संभव नहीं है तो किसी भी धर्म स्थान पे हरी मूंग की दाल चढ़ा के आइए और फिर देखिएगा सारा सप्ताह आपके लिए कितना जबरदस्त रहता है। सिंह यानी leo, भाई खर्चों पे कंट्रोल रखना है, एकदम से धन का लॉस होने के योग बन रहे हैं। Drive carefully, specially drinking and driving को इस सप्ताह में आपने बहुत ही सख्ती से अवॉइड करना है। इस सप्ताह में आपके लिए जो सबसे जबरदस्त योग है ना, वो ये है कि एकदम से आपकी काबिलियत को पहचान के आपको नई असाइनमेंट्स मिलेंगी, चाहे आप अपने काम में हैं चाहे आप नौकरी में हैं, और उनका फायदा उठाना टोटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा। मौके को लपक लेंगे तो आने वाले महीने साल भी बढ़िया हो सकते हैं, लेकिन अगर मौका जाने दिया आपने तो फिर इतना अच्छा मौका बार बार नहीं आएगा। उपाय के तौर पे एक सरल उपाय जो इस सप्ताह में आपको बाकियों से कहीं आगे ले जाएगा, जमीन से उखाड़ी हुई सब्जियां जैसे कि गाजर, मूली, शलगम, यहाँ पे आलू प्याज नहीं लेने हैं। इनमें से कोई सब्जी अगर, क्योंकि समर सीजन है ना, ये सब्जियां आराम से नहीं मिलती हैं, आप कंदमूल ले सकते हैं, आप सूरन ले सकते हैं, इनमें से कोई एक दो किलो सब्जी लेके इसको किसी भी लंगर में, मंदिर में डोनेट करके आइए और फिर देखिएगा कि सारा सप्ताह आपके लिए कितना ही ज़बरदस्त रहता है। तो अब बात करते हैं कन्या यानी virgo वालों की। भाई इस सप्ताह में आपकी इनकम बनती बिगड़ती रहेगी। इस सप्ताह में इवन आपके अपने प्रेमी जनों से या इवन जीवन साथी से भी काफी ज्यादा अनबन रह सकती है। इस सप्ताह में मन एकदम से ब्लैंक, एकदम से आपका मन जो है ना ब्लॉकेज का शिकार रहेगा। आप कंफ्यूजन में रहेंगे कि आपको दरअसल करना क्या है और चीज़ों को भूलने की भी आपको दिक्कत इस सप्ताह में हो सकती है। यानी ज़्यादातर चीज़ें आपके मन से, आपके व्यवहार से जुड़ी हुई हैं जो खराब होंगी और पूरा सप्ताह आपका दिक्कत वाला निकल सकता है। और उपाय इस सप्ताह में आपके लिए बड़ा ही सरल है। चने की दाल, उसको संडे वाले दिन रात भर भिगोइए एक कटोरी भर लेके, और उसको मंडे वाले दिन सवेरे केले के पेड़ के नीचे बड़ी श्रद्धा से अर्पण कराइए। सारे सप्ताह की ऊर्जाएं आपके साथ रहेंगी। अब अगर तुला यानी Libra वालों की बात करें तो भाई आप लोगों के लिए जो सप्ताह है ना, ये है काम कारोबार में बड़ी सावधानी का। दिल की बातें किसी से शेयर मत करिए और बस अपने काम पे ध्यान दीजिए, गॉसिप से बचिए, क्योंकि ये चीज़ इस सप्ताह में आपको बैकफायर करने जा रही है, जिसकी वजह से काफ़ी सारी ऊर्जा आपकी कलेशों को निपटने में जा सकती है। हेल्थ के मामले में भी जोड़ों के दर्द की केयर करिए और पानी खूब पीजिए, क्योंकि इस सप्ताह में आपके चंद्रमा जो है ना कहीं ना कहीं कमजोर है और पानी पीने से इस चंद्रमा की ऊर्जा भी आपके लिए कंपनसेट हो सकती है। हो सके चांदी के गिलास में पीजिए, नहीं तो नॉर्मल गिलास में भी पानी की क्वांटिटी जो है वो बढ़ा दीजिए। उपाय के तौर पे लाल मौली, लाल पीली नहीं, केवल लाल मौली राइट कलाई में बांध के रखिए और सारा सप्ताह फिर देखिए किस तरह से ईश्वर आपका साथ देते हैं। वृश्चिक यानी Scorpio, भाई इस सप्ताह में आपके ऑलरेडी जो रुके हुए काम थे ना वो, वो चलने शुरू हो गए हैं। आपकी गाड़ी जो है ना जीवन के सर पर भागने की तैयारी में है। इस सप्ताह में केवल अपने काम पे फोकस रखिए, दाएं बाएं की चीजों में एनर्जी वेस्ट मत करिए। जहां पे आप पैसे दे के अपने समय को खरीद सकते हैं ना, यानी कि अपने काम किसी और को डेलीगेट कर सकते हैं, वो करिए। और जो आपके पास समय बचेगा ना उसमें फ्यूचर की प्लानिंग करिए, क्योंकि इस सप्ताह में प्लानिंग की ऊर्जा आपके साथ है। प्लानिंग कर पाएंगे तो आने वाला समय आपके लिए रहेगा बड़ा ही जबरदस्त।
तो एक उपाय आपके लिए है, थोड़ा सा गुड़ लीजिए और थोड़ा सा आपने लेना है तिल। अब गर्मियों में तिल नॉर्मली नहीं मिलते हैं, इसलिए केवल आप गुड़ भी चलेगा। आप किसी भी क्वांटिटी में गुड़ लेके इसको शिव मंदिर में बड़ी श्रद्धा से मंडे वाले दिन सवेरे अर्पण करके आइए और फिर देखिएगा कि किस तरह से सप्ताह की सारी अच्छी ऊर्जाएं आपका साथ देती हैं। अब बात करते हैं धनु यानी Sagittarius. भाई सबसे पहली तो बात है कि किसी परिवारजन की वजह से आप इस सप्ताह में किसी ना किसी तरह के स्ट्रेस, एंजाइटी में आ सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि इस सप्ताह में आपका काम करने का दिल नहीं करेगा, थोड़ा सा काम आप टाल सकते हैं और उसकी वजह से आने वाले समय में आपको बहुत दिक्कतें हो सकती हैं। तो मन पे कंट्रोल रखिए, दाएं बाएं की जो परिस्थितियां उनको अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए, बस जीवन में आगे बढ़ते चले जाइए। इस सप्ताह में आपको जीवन में ग्रोथ लेने के बहुत सारे मौके मिलने जा रहे हैं। मन अगर सही होगा ना तो मौके आप बड़े अच्छे से इनकैश कर पाएंगे। तो एक सरल उपाय आपको देता हूं, गौशाला में जाइए और गाय को हरा चारा खिलाइए। बस इतना भर करना है। आप चाहे मंडे खिला दीजिए, चाहे सप्ताह के सातों दिन खिला दीजिए, इसका बहुत अच्छा बेनिफिट आपको मिलने जा रहा है in context with your work and in context with your family wellbeing. अब अगर हम बात करें Capricorn यानी मकर वालों की, तो भाई आप लोगों के लिए इस सप्ताह में मनी मैनेजमेंट जो है ना एक चैलेंज बन जाएगा। पैसा इस सप्ताह में आपको आएगा, लेकिन उस पैसे को कहाँ लगाना है, किन लेन देन वाली चीज़ों को खत्म करना है, कहाँ पे चीज़ को इन्वेस्ट करना है, वो चीज़ बड़े ढंग से प्लान करिएगा। इस सप्ताह में उधार लेने से बचिए और इस सप्ताह में पैसे के मामले में कोई भी रिस्क लेने से भी बचिए, क्योंकि ये जो सप्ताह है ना पैसे के मामले में वन वे सा है। पैसा आता तो जाएगा, लेकिन अगर गलत दिशा में लगा दिया तो वो पैसा शायद फिर कभी वापस नहीं आएगा। इस सप्ताह में आपको अपनी हेल्थ की भी केयर करनी है, स्पेशली दांतों की, गर्दन से ऊपर वाले सारे हिस्सों की आपको केयर करनी है, क्योंकि इस सप्ताह में उनके थोड़ा सा मैल फंक्शनिंग के योग बन रहे हैं। एक ही उपाय है आपके लिए और वो उपाय है हल्दी पाउडर का उपाय। शिवलिंग पे आपने जो सूखी हल्दी है ना, सूखी हल्दी की कुछ गांठें जो हैं वो अर्पण करके आनी है। ये बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप शिवलिंग की जगह पे माँ गौरी की मूर्ति के आगे ये अर्पण करके आएंगे ना, तो ये आपके लिए दो दो बेनिफिट करवाएगा, एक तरफ से हेल्थ का और दूसरी तरफ से वेल्थ का। केवल इतना भर उपाय करिएगा और फिर देखिएगा कि किस तरह से सारा सप्ताह आपका अच्छा रहता है। अब अगर कुंभ यानी Aquarius वालों की बात करें तो भाई आप लोगों के लिए जो सप्ताह है ना, ये सप्ताह है थोड़ा सा डिसिप्लिन्ड हो जाने का। पिछले काफी समय से आप बड़ी सारी चीजों को इग्नोर करते जा रहे हैं, केवल रूटीन में उलझे हुए हैं, ना आप फ्यूचर की प्लानिंग कर पा रहे हैं, ना खुद को अपग्रेड कर पा रहे हैं, और उसकी वजह से आने वाले समय में बड़ी दिक्कत होने जा रही है आपको। आप लोगों की शनि की साढ़े साती भी चल रही है। आप लोगों को थोड़ा सा काम से ब्रेक लेके फ्यूचर की प्लानिंग करनी है, अपने आप को अपग्रेड करना है, तभी आने वाला समय आपके लिए रहेगा बहुत अच्छा, नहीं तो आप फंस जाएंगे बहुत सारी दिक्कत में। आपकी राशि जो है ना, आपकी राशि मांग रही है इस समय आपके लिए खुद के लिए क्वालिटी समय। आपकी राशि आपसे मांग रही है खुद के लिए प्लानिंग। कर लेंगे तो बढ़िया रहेगा, नहीं करेंगे जीवन तो चलता रहेगा, लेकिन जीवन की क्वालिटी जो है वो लो चली जाएगी।
एक बड़ा सरल उपाय है और वो उपाय जुड़ा हुआ है श्री हरि विष्णु मंदिर से। भगवान हरि विष्णु के मंदिर में, लक्ष्मी नारायण मंदिर में आप जाइए और बर्फी अर्पण करके आइए। वो चाहे पाव भर हो जाए, आधा किलो किलो हो जाए, क्वांटिटी का मैटर नहीं है। मंडे वाले दिन इसको अर्पण करके आइए, क्योंकि ये उपाय जो है आपके ग्रहों को आपके अनुकूल करेगा और सप्ताह में आप अच्छी योजना बनाने, अच्छी प्लानिंग करने की तरफ भी अग्रसर हो जाएंगे। अब अंत में बात करते हैं Pisces यानी मीन राशि वालों की। भाई पहली बात तो है रूठना बंद करिए, दूसरी बात है गुस्सा करना बंद करिए, तीसरी बात कंप्लेंट करना बंद करिए। आप कहेंगे आप मैं तो आपके लिए नेगेटिव ही बोलता जा रहा हूँ। इस सप्ताह में कुदरत आपके ऊपर मेहरबान होने वाली है, लेकिन आप खुद कंप्लेंट करके, रूठ के, गुस्सा करके उस मेहरबानी को अपने से दूर कर लोगे। तो बस यही उपाय आपने करना है। इसके बाद सारा सप्ताह नहीं, आने वाले कई महीने आपके लिए बहुत फेवरेबल रहने वाले हैं। आपको किसी भी कुष्ठ आश्रम या विकलांग आश्रम में जाना है और वहां पे कुछ ग्रॉसरी, कुछ राशन दे के आइए, क्वांटिटी जितनी मर्जी हो जाए। ये उपाय इस सप्ताह के लिए नहीं, आने वाले कई सप्ताहों के लिए आपके लिए बड़ी अच्छी ऊर्जा का काम करने वाला है। तो दोस्तों ये था इस सप्ताह का आपके लिए राशिफल। मैं आशा करता हूं इससे आप सहायता लेके अपने आने वाले समय को बहुत ही बेहतर बना पाएंगे। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं नए टॉपिक नए विषय के साथ। अपना खूब ध्यान रखिएगा। नमस्ते।